ओम शांति, आपका स्वागत है आज के 15 जून के श्री वरदान में, जहाँ परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम माया, जिसको कि हम केवल धन नहीं समझते हैं अध्यात्म में, लेकिन माया मतलब काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के संकल्प आना ही माया है। परमात्मा चाहते हैं कि हम माया को एक एंटरटेनमेंट, एक खेल जैसा समझें और बहुत ज़्यादा सीरियस ना लें और अपने जो इस खेल को हम जो हर दिन एक अभिनेता के जैसे करते हैं, कभी क्रोध आता है, कभी अहंकार आता है, कभी ईर्ष्या आती है, कभी घृणा आती है, इसको हम एक detachedobserver, एक साक्षी होकर के देखें और बहुत ज़्यादा क्यों हुआ, मैं ही ऐसा क्यों हूँ, मैं कभी सुधरूंगा नहीं, मेरी आदत कभी जाएगी नहीं, ऐसा ना बोले हम। इसको एक detachedobserver होकर देखें और एंजॉय करें, ताकि इसको हम हल्का लें और परमात्मा की याद में रह करके इसको हम पार करें। बाबा कहते हैं आज के वरदान में, साक्षी बन मतलब डिटैच बन, माया के खेल को मनोरंजन समझकर देखने वाले मास्टर रचयिता भवा। माया कितने भी रंग दिखाए, मैं मायापति हूं। अब जैसे कि कोई व्यक्ति कहता है कि मैं धनवान हूं, तो वो जानता है कि उसके पास में कितना धन है और उसने ही उसकी रचना करी है। इसी तरीके से हम भी काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के रचयिता हैं, हम मायापति हैं। माया रचना है और हम रचयिता। मैं मास्टर रचयिता हूं, तो अगर मैंने ही क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, काम वासना ये क्रिएट किया है, तो मैं ही इसको ठीक करूंगा। इस स्मृति से माया का खेल देखो, खेल में हार नहीं खाओ। हार खाना मतलब क्या होगा, चलो क्रोध कर दिया लेकिन हार नहीं खाना, अरे मैं कभी सुधरूंगा नहीं, मेरे अंदर से क्रोध कभी जाएगा नहीं बाहर, क्या करूं, जितना भी ट्राई करता हूं या करती हूं ये जाता ही नहीं है। परमात्मा कहते हैं ऐसे नहीं हार खाओ। साक्षी बनकर मनोरंजन समझकर देखते चलो तो फर्स्ट नंबर में आ जाएंगे। हंसी आए आपको अपने क्रोध के ऊपर, अहंकार के ऊपर आपको बचपना दिखाई दे, ईर्ष्या के ऊपर आपको लगे कैसे हूं मैं, इतना छोटे बचपन में जैसे बच्चों जैसे काम कर रहा हूं मैं, ऐसे आपको ये मनोरंजन दिखाई दे ताकि आप इसको हल्केपन में लें, लाइट हार्टेड लें और इसको जीत पाएं आप। अगर बहुत गंभीरता से लेंगे तो आप इसके अंदर उलझते जाएंगे, उलझते जाएंगे और कभी भी अपने आप को आप बाहर नहीं निकाल पाएंगे, माफ नहीं कर पाएंगे। फिर बाबा कहते हैं साक्षी बनकर मनोरंजन समझकर देखते चलो तो फर्स्ट नंबर में आ जाएंगे। उनके लिए, उनके लिए माया की कोई समस्या, समस्या नहीं लगेगी, खेल लगेगा, बचपना लगेगा, कोई क्वेश्चन नहीं होगा कि क्यों हो रहा है, मेरे को समझ नहीं आ रहा है, क्या करूं मैं, कैसे करूं, ये नहीं होगा उनके पास में।
सदा साक्षी और सदा बाप के साथ की स्मृति से विजयी बन जाएँगे। या तो आप प्रॉब्लम के ऊपर फोकस करो या परमात्मा के ऊपर फोकस करो और अपने जो पार्ट है, मायावी पार्ट को साक्षी होकर के देखो और एक गेम समझो, ताकि आप इसको हल्का लो और इसके ऊपर आप विजय पाओ। ये सब कुछ सिखाया जाता है ब्रह्मा कुमारी, इसमें आप भी आकर के सीख सकते हैं और कैसे अपने आप को हल्का लें और कैसे अपने आप को चेंज करें, ये भी सीख सकते हैं विद्या के द्वारा। इसके साथ ओम शांति।